नमस्कार मैरी माव सब का बहुत बहुत स्वागत करती हो रिद्री सिथी कीचन में आज मैं बनाओगी विहार का फेमस लिट्टी और ये पनाना बहुत ही असान है आप अपने घर में बहुत ही असानी से बना सकते हैं तो अगर हमारी वीडियो पसंद आये तो मेरे वीडियो को लाइक करे, सेर करे, कॉमेंट करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और नीचे घंती के निशान को दबाए ताकि मेरे आने वाले सारे नई वीडियो आप सबसे पहले देख सके तो आईए देख लेते हैं हमें लिट्टी बनाने के लिए किनकिन चिरो की जबत परेगी लिट्टी बनाने के लिए ये सब कुछ हमें चाहिए अधरक थोड़ी सी बारिक कटे हुए लहसुन थीन से चार कली कटे हुए आमका अचार नमक खावर सोडा एक चोथाई चमच छोटा साइज प्याज बारिक कटे हुए दो हडी मिर्च कटे हुए आधा कटे हुए निम्बू और हमें चाहिए चना सब्तू आधा कटोरा मैदा आधा कटोरा और तेल चाहिए हमें लिट्टी तलने के लिए सबसे पहले इस मैदा का बड़ा बर्तन में डाल कर दो त्यार कर लेते हुए मैदा इस बर्तन में डाल दी हैं अब इसमें डालेंगे खावर सोडा नमक एक चोथाई चम्मच इसे अच्छी तरह मिला देना है अब इसमें डालेंगे टेल दो चम्मच आप चाहे तो इसमें घी भी डाल सकते हैं अभी सब को अच्छी तरह मिला लेंगे यह अच्छी तरह मिल चुका है अब थोड़ी सी पानी लेकर इसे गूंद लेंगे थोड़ी थोड़ी पानी डालना है यह मैदा का डो पुरी तरह त्यार हो चुका है नरम डो त्यार किये हैं बिलकुल चपाती की तरह अब इसे दस मियट के लिए धक कर रख देते हैं सक्तू को त्यार कर लेते हैं सभी कुछ मिला कर लिट्टी बनाने के लिए अब इस सक्तू में सभी कुछ मिला लेते हैं दी जह टाकर नेंबु कारस गार लिए हैं लहसून अदरक हरी मिर्च प्याज नमक एक चोथाई चम्मच सभी चीज को अच्छी तरह मिलाना है अब इसमें डालेंगे अचार का तेल मसाला अचार का अच्छी तरह मिलाना है इस सक्तू में सभी कुछ अच्छी तरह मिला लिये हैं और यह पूरी तरह त्यार हो चुका है अब डो का लोई बना लेते हैं दस मिनट हो चुका है इस डो का लोई बना लेते हैं सभी लोई तयार कर लिये हैं सक्तू जो तयार किये थे वो इसमें भर लेते हैं कर लोई भेते हैं कर दायते हैं कर दो चुका है कर दो कर दो तक दो, रहागा लेते हैं इसी तरह सभी लोई में सत्तू भर लिये हैं और इस लोई को थोड़ा दवाना है इस तरह अब इस अभी को छान लेते हैं गैस ते कराही को चरहा देते हैं गरम होने के लिए कराही गरम हो चुका है अब इसमें तेल डालेंगे तेल को थोड़ी दिर गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब इसमें लिट्टी डालकर चानेंगे प्लेम को मेडियम रखना है दो मिनट बार इसे पलट देना है इसी तरह पलट पलट कर पकाना है लिट्टी को लिट्टी का कलर गुल्डेन ब्राण हो चुका है और यह अच्छी तरह पक चुका है अब इसे एक बरतन में निकाल लेते हैं इसे पकने में पांच मियट लगे हैं इसी तरह सभी लिट्टी को छानेंगे यह लिट्टी पूरी तरह बन के तयार हो चुका है और यह बहुत ही स्वाधिस्ट होते हैं आप एक बाट ट्राई जरूर कीजिएगा अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें नीचे घंटी के निसान को दबाए ताकि हमारे आने वाले सारे नई रेस्पी का वीडियो आप सबसे पहले देख सकें फिर मिलते अगले वीडियो में नमस्कार